उत्तर प्रदेश के चुनावी रण में बिजली का मुद्दा पीएम से लेकर सीएम तक सबने उठाया। पीएम ने अखिलेश पर बिजली देने में भेदभाव का आरोप लगाते हुए सबको बिजली देने का ऐलान किया था। अब जब यूपी में बीजेपी की सरकार बन गई है तो सरकार अपने वादों पर अमल करने के लिए काम कर रही है। उत्तर प्रदेश के बिजली मंत्री श्रीकांत शर्मा ने कहा है कि अयोध्या, मथुरा, वाराणसी और गोरखपुर में 24 घंटे बिजली आपूर्ति मिलेगी। ये चार शहर अब बिजली कटौती से मुक्त रहेंगे और इन जिलों में बड़ी संख्या में आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधा सुनिश्चित करने के लिए 24 घंटे बिजली आपूर्ति सुनिश्चित की जाएगी। उन्होंने कहा कि उनका विभाग 2019 तक राज्य के बाकी हिस्से में 24 घंटे बिजली मुहैया कराने को प्रतिबद्ध है। साथ ही उन्होंने कहा कि अधिकारियों से 15 दिन के भीतर वर्तमान खामियों को ठीक करने के लिए निर्देश दिए गए हैं। पुराने ट्रांसफार्मर भी बदले जाएंगे। अब पैसे की कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि सरकार ने बीपीएल श्रेणी में आने वाले लोगों के लिए मुफ्त बिजली कनेक्शन खोल दिया है। पीएम के सपनों का प्रदेश बनाने के लिए यूपी के मंत्री एक्शन में काम करते नजर आ रहे हैं। पूरे उत्तर प्रदेश में 24 घंटे बिजली के वादे को पूरा करने की कवायद अयोध्या, मथुरा, वाराणसी और गोरखपुर से शुरू की गई है। देखते रहिए DB Live.